आज मैं लाई हूँ छोलों से बनने वाला ये बहुत ही कुरकुरा सा स्नैक, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट और बनाने में बहुत ही आसान, खाने में बहुत ही टेस्टी। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने 200 ग्राम छोले लिए थे, इसको रात भर सोक करके रखा है, जो कि अच्छे से अब छोले हमारे अच्छे से सोक हो चुके हैं। तो इसका एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकाल लिया और अच्छे से इनको वॉश कर लिया है। उसके बाद हमने इसमें ऐड करा एक मीडियम साइज़ का प्याज कटा हुआ, 10 से 12 कलियाँ डाली हैं लहसुन की, एक छोटे चम्मच डाला है जीरा, साबुत जीरा और हरा धनिया डाला है। इसको कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये डाल देंगे। अब बिना पानी डाले इसको मिक्सी जार में पीस लेना है दरदरा। तो इस तरीके से देखिए दरदरा जो है हमने इसको पीस लिया है मिक्सी जार में। देख सकते हैं आप किस तरीके एकदम फाइन पेस्ट सा इसका नहीं बनाना है, इसलिए हम इतने इसमें पानी का यूज़ नहीं करा है। अब इसमें मसाले डालेंगे तो एक छोटे चम्मच डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटे चम्मच गरम मसाला और आधा छोटे चम्मच हम डालेंगे इसमें जायफल का पाउडर। ये हम इसमें डाल देते हैं। एक चम्मच डालेंगे हम इसमें सफ़ेद तिल। ये सभी चीज़ें हम डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमने इसमें नमक का यूज़ भी नहीं करा है, बस हमने ये मसाले डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये मिक्स हो जाएगा तो उसके बाद में हम इसे एक घंटे के लिए रख देंगे फ्रिज में अच्छे से ठंडा होने के लिए। एक घंटे के बाद हमने इसको फ्रिज से निकाला है तो हमने इसमें डाला है थोड़ा सा बेकिंग सोडा और आधा चम्मच डाला है नमक। उसके बाद में जो है अच्छे से हाथों से इसको मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालेंगे इसमें, हल्के हाथों से मिला लेंगे और जो है अब इसकी छोटी छोटी सी बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद में मैं छोटी छोटी सी हाथों पे थोड़ा सा मिक्सचर लूँगी और छोटी छोटी बॉल जो है इसकी इस तरीके से देखिए तैयार कर लूँगी। देख सकते हैं आप किस तरीके से कर रही हूँ मैं। ऐसे ही सारी की सारी जो मिक्सचर है उसकी बॉल जो है हमें ये बना लेनी है। देखिए इस तरीके से राउंड शेप हमने इसको दे दिया है। तो सारी बॉल तैयार करने के बाद अब इन्हें फ्राई करेंगे तो तेल को हल्का गर्म करेंगे, तेज़ गर्म नहीं करेंगे और उनमें इन बॉल्स को डाल देंगे। उसके बाद में मीडियम फ्लेम पे जो है चार से पाँच मिनट एक साइड फ्राई होने देंगे और दूसरी साइड सेम टाइम के लिए। तो एक साइड से जब अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तो चार से पाँच मिनट के अंदर जो है एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाएगी। देख सकते हैं हम गोल्डन कलर आ चुका है तो हम इसको क्या है पलट देंगे और दूसरी साइड भी हम चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो टोटल जो हमारा समय इसमें लगेगा वो आठ से दस मिनट में जो है ये बॉल्स हमारी छोले की तैयार हो जाएगी। तो ये कच्चे छोले हैं इसलिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसलिए हमें इसको मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, हाई फ्लेम पे इसको बिल्कुल भी फ्राई नहीं करेंगे। तो सारी के सारे जो ये नाश्ता है हमने पलट दिया है और दूसरी साइड से भी इनको जो है अच्छे से फ्राई करेंगे। चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे फ्राई करना है। तो दोनों साइड से देख सकते हैं आप कि जो ये स्नैक है हमारा फ्राई हो चुका है, अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। ऊपर से एकदम क्रिस्पी होता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट, और अंदर से जो छोले हैं वो भी हमारे अच्छे से कुक हो गए होंगे, इसलिए हमें इसे मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। बस इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो अच्छा गोल्डन कलर आने पे जो है हम इनको तेल से निकाल लेंगे और जो बचा हुए हमारा मिक्सचर है उसके भी सेम इस तरीके से स्नैक बना के फ्राई कर लेंगे। देखिए, देख सकते हैं आप अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है। तो सभी को जो है तेल से निकाल लेना है और बचे हुए को भी हम सेम तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो आठ से दस मिनट जो है हमारा इसको लगा है फ्राई होने में। तो सारे के सारा स्नैक जो है हमारे ये तैयार हो चुका है। तो मैंने इसको टमाटो सॉस के साथ सर्व करा है। आप इसको ग्रीन चटनी के साथ या फिर मेयोनी के साथ या फिर आप मोमो चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, सभी के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो मस्ट ट्राई रेसिपी, अगर आपने छोले से कभी इस तरीके से कुछ नहीं ट्राई करा है तो ज़रूर ट्राई करेगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।